नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। कोविड नाइन्टीन की वजह से फार्मा stocks में भारी तेजी हमें देखने को मिली, तो आज हम ऐसे ही एक फार्मा स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जहां पर भारी तेजी देखने को मिली, लेकिन फिलहाल एक ऐसी न्यूज़ आई है जिसके चलते 45% की गिरावट स्टॉक में हमें देखने को मिल सकती है। कौन सा स्टॉक है, कैसी न्यूज़ है और अगर गिरावट होती भी है तो क्या खरीदना चाहिए और अगर इस स्टॉक में आपने निवेश ऑलरेडी करके रखा है तो क्या करना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अगर कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। कंपनी का नाम आपके सामने है, तो हम आज बात करने वाले हैं Biocon के बारे में। शेयर प्राइस में हमें गिरावट देखने को मिली, 3-4% स्टॉक आज हमें नीचे दिखाई दिया था। उसका रीजन है कि सीएलएसए ने सेल कॉल दिया है, वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्टॉक हमें 250 तक जाता हुआ नजर आ सकता है और करंट मार्केट प्राइस 460 के भी ऊपर है, तो आप समझ सकते हैं कितनी भारी गिरावट, 40 से 50% की गिरावट को यहाँ पर एंटिसिपेट किया जा रहा है। अब उसका रीजन क्या है उसे भी समझ लेते हैं। तो सीएलएसए ने कहा है कि Biocon का जो मार्केट शेयर है फुलफिला नाम के ड्रग में वो कम होकर 7.5% हो चुका है, तो ये ऑफकोर्स कंपनी के लिए अच्छी बात नहीं है। किसी भी कंपनी के लिए मार्केट शेयर कम होना कोई भी पॉजिटिव बात तो हमें दिखाई नहीं देती है। Mylan gained 20 BPS market share in Ogivri to reach 7.1%. CLSA believes that approval for Avastin in the US and insulin aspart in Europe are key triggers. आपको पता होना चाहिए माइलन भी Biocon के साथ ही काम करती है। उसने ओगिवरी नाम के ड्रग में 20 BPS यानी कि 0.2% मार्केट शेयर गेन किया है और 7.1% हो चुका है। ये बढ़कर, बढ़कर यहाँ पर हमें मार्केट शेयर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। और सीएलएसए का मानना है कि कंपनी के लिए जो मेन ट्रिगर होगा वो ये होगा कि यूएस में एवेस्टिन नाम के ड्रग के बायोसिमिलर के लिए काम कर रहे हैं और वो ड्रग कब लॉन्च होता है, उसका कमर्शियल प्रोडक्शन कब होता है, ये उसके लिए बड़ा ट्रिगर होने वाला है। और यूरोप में इंसुलिन एस्पर्स कब यहाँ पर हमें आगे आता हुआ नजर आता है, उसके बारे में कब न्यूज आती है, ये कंपनी के लिए बहुत ही ट्रिगर वाला कामकाज करने वाले हैं, ऐसा सीएलएसए का मानना है। The biotechnology major said its arm Biocon Biologics and Mylan have been informed by US health regulator of a deferred action on the biologics licence application for a biosimilar to drug Avastin used in treatment of various, uh, various types of cancer. जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, एवेस्टिन नाम के ड्रग के लिए ये एक सिमिलर काइंड ऑफ बायोसिमिलर यानी कि जो कंपोनेंट्स ऑलरेडी एवेस्टिन में है वैसे सेम कंपोनेंट्स के साथ वो नई अपनी दवाई बना रहे हैं और उसके लिए जो लाइसेंस एप्लीकेशन है वो भी फिलहाल आता हुआ नजर नहीं आ रहा है। वहां पर डेफर्ड एक्शन यानी कि देरी देखने को मिल रही है और ये दवाई वेरियस टाइप्स ऑफ कैंसर को क्योर करती है, तो ऑफकोर्स इसके कारण हमें कंपनी का रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आ सकता है, इसके एनुअल रेवेन्यू में बड़ा हिस्सा यहाँ पर बनता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर देरी देखने को मिल रही है और Investors के लिए ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती है। To complete the application, the agency noted that an inspection of the manufacturing facility is required as a part of standard review process. ये कभी अभी कमर्शियल प्रोडक्शन आपको शुरू करना है तो जो रेगुलेटरीज होती है वो आपका, आपके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का एक बार इंस्पेक्शन करती है कि सब कुछ ठीक है या नहीं है। ये एक स्टैंडर्ड रिव्यू प्रोसेस है, लेकिन due to restrictions of travel related to COVID nineteen the agency is unable to conduct an inspection during the current review cycle. We await the dates for the inspection. तो कंपनी का कहना है कि फिलहाल कोविड नाइन्टीन की वजह से एजेंसीज, रेगुलेटरीज यहाँ पर आ नहीं पा रहे हैं और रिव्यू नहीं कर पा रहे हैं अपने मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ को, और इसी के कारण देरी हमें देखने को मिल रही है। तो ये भी Investors के लिए एक अच्छी बात नहीं है। मार्केट को देरी पसंद नहीं होती है, Investors को ये डर होता है कि कितना और देर होगा, कब कब तारीख पे तारीख आती जा रही है, तो ये सिचुएशन भी उन्हें अच्छी नहीं लगती है। Samit Chauhan of Angel Broking has however recommended a buy with a target price of 518। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर एक साइड 250 का टारगेट दिखाई दे रहा है और एक साइड 518 का टारगेट है। Looking at the upward sloping RSI smoothen oscillator, he expected the stock to do extremely well after entering uncharted territory. तो यहाँ पर मेरा मानना है कि जो रिकमेंडेशन एंजल ब्रोकिंग की तरफ से दिखाई दे रहा है बाय का, वो सिर्फ और सिर्फ एक टेक्निकल रीजन की वजह से है। यहाँ पर उसमें कोई फंडामेंटल बैकअप नहीं है। यहाँ पर लिखा भी है कि ये जो टेक्निकल्स है आरएसआई स्मूथन ऑसिलेटर, उसी के कारण ये 518 का टारगेट हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन सीएलएसए ने जो टारगेट दिया है 250 का टारगेट, वो टारगेट हमें फंडामेंटली बैकअप यानी कि रियल बिजनेस रीजंस की वजह से हमें दिखाई देता है, जो कि रीजंस मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस करके बता दिए हैं। और स्पेशली मेरा पर्सनली भी ऐसा मानना है कि जब भी कोई कंपनी, जब भी कोई रेटिंग एजेंसी ट्रेंड के खिलाफ कोई टारगेट देती है तो बहुत, वो बहुत ही ज़्यादा हिम्मत वाला काम होता है। जब शेयर ऊपर जा रहा है, ऑलरेडी मार्केट भागती हुई जा रही है, और ऐसे में गिरावट के टारगेट देना तो वही बहुत ही हिम्मत वाली काम होती है और उस पर हमें ध्यान देना चाहिए, उसे अप्रिशिएट करना चाहिए, उसे नकारना नहीं चाहिए, उसे सोच कर समझ कर उसे अडॉप्ट करना चाहिए और उसके हिसाब से हमें अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेने चाहिए। शेयर के बारे में बात करें तो Biocon एक लार्ज कैप कंपनी है जिसकी मार्केट कैप 54,000 करोड़ के आसपास है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 465 रुपीज़, जो कि हमें 3.3% नीचे दिखाई दिया है। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो एक हफ्ते में 2% के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। एक महीने के बारे में बात करें तो 11% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई दे रहे हैं। एक साल के बारे में बात करें तो 65% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। लॉन्ग टर्म 5 ईयर्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे 468% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। तो शानदार मल्टी बैगर स्टॉक हमें यह दिखाई देता है। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 77.29 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 41.82 है। तो सेक्टर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा महंगे प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड कर रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो है 7.83, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक 5.09 चलता हुआ नजर आता है। डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें तो कंपनी डिविडेंड फिलहाल नहीं दिया है, तो ज़्यादा कंपनी हमें ग्रोथ पर फोकस करती हुई नजर आती है। कंपनी के प्रोफाइल के बारे में हम सभी को बताया, bio pharmaceutical company engaged in research and development and manufacture of pharmaceuticals, medical, chemical and botanical products. Company के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो रेवेन्यू हमें लगातार बढ़ते हुए नजर आते हैं।
लेकिन अगर बात करें प्रॉफिट्स के बारे में तो यहाँ पर उबड़ खाबड़ सिचुएशन दिखाई दे रही है। कई बार प्रॉफिट्स बहुत बढ़ जाते हैं और कई बार हमें प्रॉफिट्स में गिरावट भी देखने को मिल जाती है। लेकिन उसका रीज़न है कि जैसे हमने पढ़ा कि ये एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने वाली भी कंपनी है, तो आर एन डी में खर्चा होता है, शुरुआत शुरुआत में सिर्फ खर्चा ही देखने को मिलता है और जब एंड प्रोडक्ट तैयार हो जाता है, फाइनल प्रोडक्ट तैयार हो जाता है, उसका जब कमर्शियल प्रोडक्शन होता है और जब वो बिकवाली के लिए तैयार हो जाती है, उसके बाद उसकी तरफ से रेवेन्यू हमें दिखाई देती है। तो इसमें कई बार प्रॉफिट्स हमें बहुत ही नीचे जाते हुए भी नजर आ जाते हैं। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्च के क्रैश के समय 250 के प्राइस हमें देखने को मिले, लेकिन उसके बाद लगातार स्टॉक में हमें तेजी ही देखने को मिल रही है। बीच में थोड़ा सा करेक्शन आता है, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है और वापस बाइंग एमर्ज हो जाती है और वापस स्टॉक में हमें अपमूव देखने को मिल जाता है। और फिलहाल स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है और सारे मूविंग एवरेज के ऊपर हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। अगर इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में बात करें जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, तो भी आप देख पाएंगे फिलहाल स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है। शानदार तेजी दिखाई है स्टॉक ने, मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। इसके रिटर्न्स के प्रोफाइल को तो हमने ऑलरेडी देख लिया है, पिछले पांच सालों में 400% से भी ज्यादा के रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। और जनरली स्टॉक में जब करेक्शन देखने को मिला है तो 20 मंथ्स का ईएमए और 50 मंथ्स का जो ईएमए है एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें दिखाई दिया है और वापस हमें स्टॉक में तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। और फिलहाल जो 50 मंथ्स का ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है 285 के आसपास का लेवल और जो 20 मंथ्स का ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है 350 के आसपास का लेवल। तो ये जो सिचुएशन का निर्माण हमें होता हुआ नजर आता है, अगर आप इसके निवेशक है या नहीं भी है तो भी एक बात तो सीखने वाली है और इसे सीखना चाहिए जिससे हमें आगे इन्वेस्टमेंट करने में हेल्प होती है। तो जैसे मैं आपको कई बार बताता हूं कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज रिटेल निवेशक के लिए कई बार सूटेबल नहीं होती। उसका रीजन है कि अगर रेगुलेटरीज की तरफ से कोई एक्शन लिया जाता है कि आपकी दवाई हम बेचने नहीं देंगे, तो ऐसी सिचुएशन में स्टॉक में हमें भारी गिरावट देखने को मिल सकती है। और फिलहाल तो सिर्फ डेफर्ड एक्शन देखने को मिला है, यानी कि काम में देरी देखने को मिली है और इसके चलते भी स्टॉक में तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली। तो आप समझ सकते हैं कि अगर ऐसा होता है कि दवाई कैंसिल कर दी, इसकी नहीं किसी भी फार्मा की बात कर रहा हूं, तो ऐसे में स्टॉक हमें तेजी से नीचे आता हुआ नजर आता है। तो इसीलिए फार्मा स्टॉक्स में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो ये आपको मेक श्योर करना चाहिए कि कंपनी के फ्यूचर के प्लान्स बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हो और या तो फिर अगर आपको स्टॉक अच्छे खासे करेक्शन पे अवेलेबल हो जहां पर आपका रिस्क वो बहुत ही मिनिमाइज हो गया हो, तो आप वहां पर इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं। तो इस न्यूज़ के चलते मेरा क्या मानना है उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा। जो हमें न्यूज़ आ रही है वो तो यही है कि काम में देरी देखने को मिली है। उसका मतलब ये नहीं है कि उनका ड्रग खराब हो चुका है, ड्रग में कोई प्रॉब्लम हो गई है और इसके कारण जो यूएस के रेगुलेटरीज है वो मना कर दिया है बेचने के लिए। ऐसी सिचुएशन फिलहाल तो देखने को नहीं मिली है, तो ज़्यादा पैनिक में आने की यहाँ पर ज़रूरत मुझे दिखाई नहीं दे रही है। और अगर बात करें जिन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर निवेश करके रखा है, फिलहाल स्टॉक तो ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है तो लॉस की तो गुंजाइश नहीं बनती। अगर आपने नीचे आपने लेकर रखा है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो प्लीज़ कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया फार्मा सेक्टर में भी आपको कई बार मेजर करेक्शन देखने को मिल जाता है, तो आप उसके लिए तैयार रहना चाहिए। बीच में भी हमें देखने को मिला था, ऑल टाइम चार्ट में हमने देखा, तो ऐसी सिचुएशन होती रहती है। इसमें भी बीस तीस परसेंट चालीस परसेंट के करेक्शन नॉर्मल होते हैं। और अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है प्रॉफिट बुकिंग करके निकलना चाहे तो निकल सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक काफ़ी ज़्यादा भाग चुका है। और ऊपर से फिलहाल ये जो न्यूज़ भी आ रही है वो भी थोड़ी सी स्लाइटली हमें नेगेटिव ही दिखाई दे रही है। स्टॉक में आज गिरावट भी देखने को मिली है, तो निकलना चाहे तो निकल सकते हैं। और साथ ही साथ इसका जो वैल्यूएशन है वो भी एक कंसर्न है। इसका पी रेशियो 70 के ऊपर चल रहा है, जो कि ऑफकोर्स महंगा पी रेशियो में दिखाई देता है। तो अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहे तो उसमें कोई प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं दे रही है। अब बात करें क्या बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए स्टॉक में अगर गिरावट होती है तो टू स्टॉक अगर 250 तक आता है ये तो मैं आपको बता नहीं सकता। उनकी रिसर्च अलग लेवल की होती है, हमारी रिसर्च अलग लेवल की होती है। मैं उनको रिस्पेक्ट करता हूँ, उसे एडमायर करता हूँ। लेकिन अगर फिलहाल टू फिफ्टी स्टॉक आए या ना आए ये तो मैं आपको फिलहाल बता नहीं सकता। लेकिन अगर गिरावट हमें कंटिन्यू रहती हुई नजर आए तो हमें 397 यानी कि ऑलमोस्ट 400 के लेवल स्टॉक में हमें दिखाई दे सकते हैं, जो कि स्टॉक के लिए पहले भी एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई दिए हैं और वापस स्टॉक में हमें तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। 400 के आसपास आता है तो आप यहाँ पर शुरू कर सकते हैं एक्यूमुलेट करना। अगर एकदम स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बारे में बात करें तो 350 का सपोर्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि यही लेवल एज ए पहले ऑल टाइम हाई बनता हुआ नजर आया था। तो अगर गिरावट होती है तो ये लेवल तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह दिखाई दे देने वाला है। 350 के आसपास इसका 20 मंथ्स का ईएमए भी है। तो अगर स्टॉक में गिरावट दिखाई दे तो घबराने के अलावा इसे एक्यूमुलेट करना चाहिए, क्योंकि स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा है। कंपनी के जो फंडामेंटल्स है वो तो स्ट्रॉन्ग है ही, और साथ ही साथ कंपनी का मैनेजमेंट भी काफी अच्छा है। इसे आगे लेकर जाना चाहते हैं, एक्सपांशन करना चाहते हैं, कंटिन्यूसली रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इनका काम हमें चलता हुआ नजर ही आता है। तो ऐसी सिचुएशन में स्टॉक में अगर गिरावट होती भी है, अगर गलती से स्टॉक आपको 250 या 350 भी दिखाई दे तो आप इसे एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं और इसे अपने Portfolio में ऐड करने के बारे में सोचा जा सकता है। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.